अभी मैं खड़ा हूँ पर नाए गांधी मैदान में, तीन तारीक यानि कल कॉंग्रेस की रैली होने वाली है, इसमें राहूल गांधी आने वाले हैं, आप जैसा कि देख रहे हैं तैयारियां 0-0 रुपे हैं और चारों तरफ परसासन के बुखता इंतरजामात किये गए हैं कि जिस तरह से कॉंग्रेस पार्टी अब पटना में गांधी मैदान में रैली करवा रहे हैं, कहीं न कहीं से यह एक आने वाले लोकसभा चुनाओं में उनको अपनी पावर दिखाने का एक मौका है, लेकिन ऐसे में यह देखा जा रहा है कि जिस तरह से आप देख रहे हैं कि एस्टेस जो है काफी आधूनिक तरीके से बनाया गया है, LED स्क्रीन लगाया गया है और यहां पर काफी संख्या में आज एक प्रेस कॉंफरेंस का किया गया था, इसमें कॉंग्रेस के नेता अपनी बातों को रखे थे और जिस तरह से यह तैयारियां आप देख रहे हैं कि चारों तरफ कॉंग्रेस के नेता आज से ही यहां जमाबना लगाये हुए हैं और यहां कॉंग्रेस की जो रैली है, यह अपने आप में एक बहुत बड़ा रैली कहा जा रहा है, लेकिन जिस तरह से बजट पेस किया गया है, उसको ले करके यह भी अंदेशा लगाया जा और गरीब तबकों के लोग जो हैं उनको खास करके किसानों को जो साल में 6,000 रुपए देने की बात कही गई है और राहुल गांधी की भी परतिकरिया आई है कि 6,000 रुपए महीन सलाना जो उनके खाते में जाएगा, यानि कि एक दिन के हिसाफ से 1 रुपया 70 पैसा के लग दिया जा रहा है किसानों को ऐसे में तो एक हाफ कप चाय के बराबर भी रेट नहीं है तो ऐसे में किसान किस तरह से इसको सुईकार करेंगे या सीधा या एक चुनावी बजट पेस किया गया है तो अब आने वाले समय में यानि कल देखते हैं कि राहुल गांधी इस जो किरिया होगा या आने वाला समय बताएगा पटना से पंजाब केश्री टीवी के लिए संजीर